अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार की बात है, एक घने जंगल में एक डरपोक खरगोश रहता था। वो इतना डरपोक था कि जब भी वो आसमान की ओर देखता, उसे लगता आसमान गिर रहा है। एक दोपहर को जब वह पेड़ के नीचे सो रहा था, उसके सर पर एक सेब गिरा। खरगोश को लगा आसमान गिर रहा है। वो तेज़ी से जंगल की ओर दौड़ने लगा। दौड़ते दौड़ते उसे एक लोमड़ी मिली। लोमड़ी ने पूछा, अरे खरगोश, तुम इतनी जल्दी जल्दी कहाँ भागे चले जा रहे हो? खरगोश ने कहा, तुम्हें नहीं पता, आसमान गिर रहा है। लोमड़ी ने कहा, क्या आसमान गिर रहा है? खरगोश ने कहा, अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है, तुम भी मेरे साथ भागो, क्योंकि आसमान गिर रहा है। लोमड़ी भी खरगोश की बातों में आ गई। लोमड़ी और खरगोश तेज़ी से जंगल की ओर दौड़ने लगे। दौड़ते दौड़ते उन्हें एक हाथी मिला। हाथी ने पूछा, आप दोनों इतनी तेज कहाँ भागे जा रहे हो? खरगोश ने कहा, आपको नहीं पता, आसमान गिर रहा है। हाथी ने कहा, आसमान गिर रहा है? खरगोश ने कहा, हाँ, अगर आपको अपनी जान बचानी है, आप भी हमारे साथ जंगल की ओर भागो। हाथी, खरगोश और लोमड़ी तीनों जंगल की ओर तेज़ी से दौड़ने लगे। दौड़ते दौड़ते उन्हें एक भालू मिला। भालू ने पूछा, आप सभी कहाँ भागे चले जा रहे हो? खरगोश ने कहा, आपको नहीं पता, आसमान गिर रहा है। भालू ने कहा, आसमान गिर रहा है? हाँ, आसमान गिर रहा है। अगर आपको अपनी जान बचानी है, आप भी हमारे साथ भागो। सारे जानवर जंगल की ओर तेज़ी से दौड़ने लगे। दौड़ते दौड़ते उन्हें राजा शेर मिला। राजा शेर ने पूछा, आप सभी कहाँ भागे चले जा रहे हो? सभी जानवरों ने कहा, महाराज, आपको नहीं पता, आसमान गिर रहा है। आपको अपनी जान बचानी है, आप भी हमारे साथ भागो। राजा शेर ने कहा, आसमान गिर रहा है, ये आप सबको किसने कहा? सारे जानवरों ने कहा, यह हमें खरगोश ने बताया। खरगोश ने बोला, हाँ महाराज, आसमान गिर रहा है, आप भी हमारे साथ भागो। शेर ने पूछा, तुम्हें कैसे पता चला कि आसमान गिर रहा है? खरगोश ने कहा, महाराज, मैं दोपहर को एक पेड़ के नीचे सो रहा था। अचानक से मेरे सर पर आकर कुछ गिरा, इसी इसीलिए मैं डर के भाग रहा हूँ।
शेर ने कहा अच्छा मुझे वह जगह दिखाओ जिस जगह पर तुम सो रहे थे। खरगोश राजा शेर को लेकर तथा अन्य जानवरों को अपने साथ लेकर उस जगह पर गया जिस जगह पर वह सो रहा था। राजा शेर ने खरगोश से कहा, खरगोश, क्या ये वही जगह है जहाँ तुम सो रहे थे? खरगोश ने कहा, जी महाराज, ये वही जगह है जहाँ मैं सो रहा था और मेरे सर पर आकर कुछ गिरा। राजा ने उस जगह को अच्छे से देखा। फिर उसकी नज़र उस ज़मीन पर पड़े सेब पर पड़ी। राजा समझ गया कि आसमान नहीं गिर रहा, बल्कि खरगोश के सर पर यह सेब गिरा है। राजा शेर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। उसने कहा, अरे डरपोक खरगोश, आसमान नहीं गिर रहा, यह तुम्हारे सर पर एक सेब गिरा है, जिससे तुम्हें लगा कि आसमान गिर रहा है। सभी जानवर खरगोश की इस बात पर हंसने लगे और खरगोश को भी यह समझ आया कि आसमान नहीं गिर रहा था। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें किसी की कही कही बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, बल्कि अपनी आँखों से देखी हुई बातों पर ही भरोसा करना चाहिए।